नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूटूब चैनल योगा एंड हेल्थ टिप्स पर स्वागत है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और हमारे इस वीडियों को लाइक एंड सेयर करें बेल आइकन प्रेस करना बिल्कूल ना भूलें ताकि आने वाला सभी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे दोस्तों इससे के पहले के वीडियों में हम आपको बता चुके हैं व्रिक्षा आसन करने का सही समय और सही नियम क्या है इस बीडियो में हम देखेंगे व्रिक्षा आसन करते समय हमें किन-किन बातों पर ध्यान देना चाहिए और कौन-कौन सी साउधानियों को बरतनी चाहिए आईए देखते हैं दोस्तों आम तोर पर व्रिक्षा आसन स्वास्त के लिए काफी फायदे मन्द और बहुत ही महत्तपूर होता है लेकिन इस इस्थिती में आसन के फायदे नहीं प्राप्त किये जा सकते क्योंकि कोई विसेज आपरेशन, चोट या समस्या होने पर हमें आसन नहीं करना चाहिए जिन लोगों को उच रक्त चाप की समस्या हो उन्हें व्रिक्षा आसन करते समय अपने भुजाओं को सिर के उपर अधिक देर तक नहीं उठाना चाहिए अन्यथा इससे सीने में दर्द सुरू हो सकता है दोस्तों आईए और भी बाते जानते हैं व्रिक्षा आसन करते समय क्या-क्या नहीं करना है और कौन-कौन से साउधानियों पर ध्यान देना है पहली बात व्रिक्षा आसन का अभ्यास करते समय अपने एक पैर को दूसरे पैर के जोड या जांग पर सही अस्थान पर रखें और नीचे या उपर न रखें अन्यथा सरीर का संतुलन खराब हो सकता है और आप गिर भी सकते हैं दूसरी बात यदि आपको अनिद्रा या माइग्रेन हो तो व्रिक्षा आसन का अभ्यास बिलकुल ना करें तीसरी बात अगर आपका ब्लड प्रेसर बहुत कम है तो इस इस्थिती में वी व्रिक्षा आसन अभ्यास ना करें चोथी बात यदि आपके गुटनों में दर्द हो तो इस आसन का अभ्यास ना करें अन्यथा आपकी परिशानी बढ़ सकती है पाँचवी बात अगर आपकी कुलों में चोट लगी हो तो इस इस्थिती में वी व्रिक्षा आसन करने से परहेच करें चटवी बात यदि आपके गुटने में कोई समस्या हो या आपको लगातार चक्कर मैसूस हो रहा हो तो उस समय व्रिक्षा आसन विलकुल ना करें यदि आप उस समय व्रिक्षा आसन कर रहे हों तो उसी समय रोक दें और आराम करें या आप सवा आसन भी कर सकते हैं दोस्तों इस प्रकार आप इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए व्रिक्षा आसन कर सकते हैं और कौन-कौन सी सावधानियों पर ध्यान देना है, इसे जरूर याद रखें और इस प्रकार वृक्षा आसन के फायदे प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों, इसके आगे के वीडियों में हम आपको बताएंगे व्रिक्षा आसन करने के क्या-क्या फायदे हैं, क्या-क्या लाब हैं और कौन-कौन सी विमारियों से हमें व्रिक्षा आसन बचाता है Thank you friends So I hope यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर करें और चैनल को सस्क्राइब करें